जी बेटा तो मैं यह गह रहा था कि अगर आप इसको गोर से देखें तो यह जो तीन एलेमट्स है ना 0-0-0 यह इन पोजिशन्स पर आ रहे हैं तो देखो यहाँ 1-2 है, यहाँ 1-3 है यहाँ 2-3 है तो यही तो वो तीन एलेमेंट्स हैं होता है वो less than j होता है तो आई अगर less than j है और वो तमाम element zero है तो इसका मतलब यह उपर वाले तीन element zero है और अगर उपर वाले तीन element zero हो तो जो matrix होती है वो क्या कराती है lower triangular clear हो गई बात अब आईए अब अगले में कह रहा है a triangular matrix is always a square matrix यह बात बिटे याद रखना कोई सी भी triangular matrix हो ना चाहे upper triangular हो चाहे lower triangular हो वो square matrix की ही type होती है तो कोई सी भी triangular matrix हो वो हमेशा square matrix की ही type होगी यह बात याद रखिएगा clear फिर कहरा है square matrix a is excuse symmetric if आप सब कुछ आनते मिटे properties कि अगर a की power transpose का answer minus a के बराबर आजाए अगर a की power transpose a का transpose बराबर minus a के आजाए तो उस matrix को हम excuse symmetric कहते हैं और Hermitian किसे कहते है मिटे अगर a conjugate का transpose बराबर a आजाए तो अगर a conjugate का transpose a के बराबर आजाए तो Hermitian और अगर a conjugate के transpose बराबर minus a हो जाता तो उस Q Hermitian हो जाता, प्लेर हो गई बाद, अगला इंपॉर्टन पड़ा MCQ है, वो देखिएगा, यह इसने दो Determinants जीए में बिटे आपस में, यह कह रहा है कि A, B, 0, 7 बराबर है 2, 3, 1 और माइनस 9 के, सही है, A, B, 0, 7 बराबर है 2, 3, 1 माइनस 9 के कह रहा है, 7 को A से मल्टिप्लाई किया, तो आंसर आजाता, 7 A is equal to, और पिटा, जब लेट को लेट से मल्टिप्लाई कराते, तो 0 B से मल्टिप्लाई होगे, 0 हो जाता, तो वो तो लिखने की जरूरत ही नहीं है, अब राइट साइट पे माइनस 9 को 2 से आप मल्टिप्लाई कराएंगे, तो बनेगा माइनस का 18, और फिर 1 को 3 से मल्टिप्लाई कराएंगे, आएगा 3, लेकिन साइन लिखेंगे माइनस 3, तो अब यह बन जाता, 7 A is equal to माइनस का 21, 7 वंजा 7, 7 3 टाइमस 21, तो इसको में एक आंसर बन जाएगा, माइनस का 3, यानि लेफ्ट हैंड साइट का डिटर्मिनेन निकाल ले, 7 ने आ जाएगा, राइट साइट के डिटर्मिनेन को फाइंड आट कर ले, minus 21 आ जाएगा minus 21 को divide करेंगे 7 से तो answer आ जाएगा minus 3 अब कहा रहा है the number of non zero rows in eclone form बिटा किसी भी eclone form में जो number of non zero rows होती है उनी को तो उस matrix का याद है rank कहा जाता है तो किसी भी eclone form में जो number of non zero rows होती है उनको उस matrix का rank भी कहते है अगला है if A is item potent अगर बिटा कोई matrix A item potent है तो उसके लिए formula क्या होता है property क्या होती है A square बराबर है अगर किसी matrix का square लेने से व्यवाब में वापस वह matrix आ जाजा है तो उस matrix को हम कहते है item potent इसी तरह बिटा आपको याद है अगर A की power P बराबर null matrix के आ जाजा है आपको लिखवाई थी symmetric की, skew symmetry की Hermitian की, skew Hermitian की इसी तरह periodic, null matrix involuntary, iron potent, nil potent इन सबकी properties, सबकी definitions जो लिखवाई थी mathematics, mathematically वो सब याद करके जाएगे ठीक है बिटा थैंक यू